उत्तर प्रदेश के जनपद देवरिया में एक मानसिक विक्षिप्त व्यक्ति की दयनीय स्थिति ने समाज की संवेदनशीलता और प्रशासन की जिम्मेदारी पर गंभीर सवाल खड़े कर दिए हैं। आपको बता दें, बीते दिनों एक मानसिक विक्षिप्त युवक खुले आसमान के नीचे तपती धूप में पड़ा हुआ था। युवक की स्थिति बेहद दयनीय थी। लोगों ने इसकी सूचना समाजसेवी संजय पाठक को दी। समाजसेवी संजय पाठक ने संवेदनशीलता दिखाते हुए स्वयं युवक की मदद के लिए आगे आए। उन्होंने विक्षिप्त युवक की मदद की और उसे नहलवाया, उसके कपड़े बदलवाए। संजय पाठक ने युवक के हालत को देखते हुए उसे अस्पताल में भर्ती कराया।
जिस व्यक्ति की आप बात कर रहे हैं वो व्यक्ति लावारिस है, मंद बुद्धि का है और काफ़ी दिनों से सड़कों पर भटक रहा है। कई बार इसको अस्पताल में भी हम लोग ले गए थे, वहाँ से भी भग जा रहा था। अस्पताल के लोगों का कहना था कि हम लोग मंद बुद्धि के व्यक्ति को नहीं रखते हैं, अगर इसको कोई बीमारी होगी तो हम लोग रख लेंगे। ये सुभाष पटेल जी हमारे सहयोगी हैं, जो लावारिस लाश जलवाने में बहुत बहुत बड़ा इनका योगदान रहता है। यही सब कुछ देखते सुनते हैं और मेरा मार्ग निर्देश रहता है। तो इनको मैं फ़ोन करके बुलवाता हूँ। तो इस तरह के लावारिस लोगों को नहलवाना धुलवाना, अस्पताल भिजवाने की व्यवस्था हम लोग करते हैं कि, लेकिन अस्पताल के लोग कहते हैं कि ऐसे लोगों को हम लोग नहीं रख सकते हैं, आप मंद बुद्धि को मत लाइए। तो ये वो लोग बाहर कर देते हैं। तो वही व्यक्ति बाहर इधर उधर टहल रहा था। तो आज सुबह एक पत्रकार बंधु ने हमको फ़ोन किया कि एक व्यक्ति कचहरी चौराहे पर लावारिस हालत में सड़क पर गिरा हुआ है। तो मैं तुरंत भागा भागा आया, देखा कि ये तो वही व्यक्ति है जो एक महीना पहले जिसको मैं अस्पताल में भर्ती कराया था। तो उसके बाद से इस व्यक्ति को सुभाष भाई के सहयोग से नहलाया धुलाया गया, कपड़ा चेंज कराया गया और जन सहयोग से कपड़ा भी प्राप्त हो गया। और एक हमारे सहयोगी हैं हमारे बगल में ही है, वही अपना कपड़ा उपड़ा दिए, कोई साबुन लाया, कोई तेल लाया, नहलाया धुलाया गया, सारी व्यवस्था हुई। अब इनको किनारे हम लोग छाँव में बैठाए हैं। अब धूप धूप कम हो जाए तो अस्पताल हम लोग ले जाएंगे। अब देखा जाएगा कि अस्पताल वाले भर्ती करते हैं कि नहीं करते हैं। इस संबंध में मैंने एक पत्र भी जिलाधिकारी को आज दिया था कि मैडम इस तरह के बहुत से लोग हैं जो शहर में घूम रहे हैं और कस्बों में भी घूम रहे हैं जो मंद बुद्धि के हैं, लेकिन कोई आश्रम वाला चाहे एन जी ओ वाला इस पर ध्यान नहीं दे रहा है। तो मैडम ने भी इसको स्वीकारा, कहा कि हाँ इस तरह के एन जी ओ वाले तो होना चाहिए, लेकिन कोई देख नहीं रहा है। अब आप जैसे लोग ही देख सकते हैं। तो फिर अब हम लोग भी प्रयास में लगे हैं कि इस तरह के लोगों के लिए भी कहीं कोई स्थान बनाया जाए लोगों के सहयोग से, चाहे किसी एन जी ओ वाले के सहयोग से। फिर हम जाके समाज कल्याण अधिकारी के से भी संपर्क किए, तो, तो चूँकि वो हाईकोर्ट गए हुए हैं तो उनके बाबू मिले थे। तो बाबू से हमने कहा कि आप देवरिया में जितने भी इस तरह के एन जी ओ हैं जो अपना बाइलाज में लिखे हैं कि मंद बुद्धि के लोगों को हम लोग रखते हैं, विकलांगों को रखते हैं, दिव्यांगों को रखते हैं, उन लोग की एक लिस्ट हमको दीजिए, ज़रा उन लोग से हम संपर्क करें। तो उन्होंने आश्वासन दिया कि हम लिस्ट देंगे। हमने कहा भाई आप लोग की भी जिम्मेदारी बनती है कि इस तरह लोग को चिन्हित करके है ना, और उनकी जिम्मेदारी तय करें ताकि सड़क पर अगर इस तरह के लोग घूम रहे हैं तो उनको एन जी ओ वाले रखें। अगर उसके नाम पर वो अनुदान ले रहे हैं, अच्छा उनके बाइलाज में है कि हम मंद बुद्धि वाले की सेवा करते हैं और अपना रिकॉर्ड में भी सेवा करते हैं, तो उन लोग को आप लोग जरा रिकॉर्ड चेक करिए। समाज कल्याण अधिकारी आप हैं, आप ही के रिकमेंड से इन लोग को बजट मिल रहा है, अनुदान मिल रहा है। तो ये सब मैं कह कर आया हूँ, तो लोग आश्वासन दिए कि ठीक है, इस तरह के एन जी ओ को हम लोग चिन्हित करेंगे। अब मैं आपके चैनल के माध्यम से जिला प्रशासन से यही गुजारिश करना चाहता हूँ कि देवरिया ज़िले में जितने भी एन जी ओ हैं जो लावारिस मंद बुद्धि असहाय लोगों की सेवा के नाम पर रोजी रोजगार अपना चलाते हैं, चाहे अनुदान देते हैं और अपने बाइलाज में इसको जिक्र करते हैं कि मैं इस तरह के कार्य करता हूँ, उस तरह के एन जी ओ को चिन्हित कराया जाए और उनकी जिम्मेदारी तय करा दिया जाए कि भाई इस तरह के व्यक्ति अगर सड़क पर दिखाई देंगे तो आपकी संस्था को ब्लैकलिस्ट किया जाएगा। ये बात कह के मैं समाप्त करना चाहता हूँ। आ मैं उसके पहले मैं सुभाष भाई को भी धन्यवाद देना चाहता हूँ कि जब भी ए, मैं इनको फ़ोन करके बुलाता हूँ कि इस तरह की समस्या है, तो ये तुरंत बेचारे कहीं भी रहते हैं, भाग कर चले आते हैं।
बता दें, संजय पाठक ने इस संदर्भ में जिला प्रशासन से भी बात की जिससे उस युवक की मदद हो सके, लेकिन प्रशासन ने ऐसी किसी भी व्यवस्था से साफ इनकार कर दिया। ऐसे में सवाल उठता है कि ऐसी परिस्थितियों में इस तरह के लोगों के लिए जिले में प्रशासनिक व्यवस्थाएं क्या हैं।